नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से SHIVA की इस नई वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी अपनी लाइफ में अच्छे से व्यस्त होंगे। लेकिन अपनी व्यस्त लाइफ में से निकालिए थोड़ा सा वक्त और देख डालिए ये पूरी वीडियो जिसमें आपको मिलने वाली है बहुत महत्वपूर्ण जानकारी। आज मैं अपनी इस वीडियो में बात करने वाली हूँ कि आप अपने parrot के काटने की आदत को कैसे छुड़ा सकते हैं, उसको कैसे ट्रेनिंग दे सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की वीडियोस आपको यहाँ पर देखती रहेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों आज की वीडियो में जैसे कि हमने बताया कि बात करने वाले हैं कि आपका parrot अगर आपको काटता है तो उसके लिए आप उसे किस तरह से ट्रेंड कर सकते हैं कि वो आपको काटे नहीं। तो पहले तो हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आपका parrot आपको काट क्यों रहा है, क्योंकि इनकी साइकोलॉजी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। देखिए, जब आप कोई अडल्ट parrot लेकर आते हैं, यानी कि अगर आप कोई बड़ा parrot लेकर आए हैं तो उसमें काटने की जो आदत है वो इसलिए हो सकती है कि उसकी कहीं मिस हैंडलिंग हुई होगी या जिसके पास वो पहले था वहाँ उसके साथ में अच्छा बर्ताव नहीं हुआ होगा। तो parrot के मन के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी आ जाती हैं जहाँ वो गुस्सैल स्वभाव का हो जाता है, जहाँ या फिर इनसिक्योरिटी उसके अंदर आ जाती है, तो वो काटना शुरू कर देता है। क्योंकि वैसे देखा जाए parrot का स्वभाव गुस्से का नहीं होता, वो काफ़ी शांत होते हैं और अननेसेसरी वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। लेकिन अगर कहीं उनके अंदर कोई गुस्सा है, किसी बात कोई बात उनके अंदर रह जाती है तो वो काटना शुरू कर देते हैं। दूसरी बात ये होती है कि कई बार हम ये देखते हैं कि हमारे घर में parrot था लेकिन वो पहले नहीं काट रहा था और अब वो काटना शुरू कर दिया है। तो इसके पीछे के वैसे रीज़न्स बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन अगर इनकी साइकोलॉजी को ध्यान में रखते हुए इस रीज़न के बारे में जानेंगे तो ये जानेंगे कि इनके अंदर थोड़ी सी जेलस की भावना होती है, यानी कि इनसिक्योरिटी, जिससे ये सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, जिसके साथ इनकी बॉन्डिंग सबसे ज़्यादा होती है, अगर वो व्यक्ति उनसे दूर हो जाए या फिर किसी और के साथ उसका लगाव हो जाए, फ़र्ज़ कीजिए किसी के साथ बॉन्डिंग बहुत ज़्यादा है लेकिन अब उसी घर में कोई और मेहमान आ गया है या कोई और ऐसा मेंबर आ गया जिसके साथ वो ज़्यादा वक्त काटने लगे हैं, तो ऐसे में parrot के मन में इनसिक्योरिटी की भावना आ जाती है, क्योंकि parrot बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं। उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये चीज़ होती है कि इसकी तो बॉन्डिंग मेरे साथ सबसे ज़्यादा है या इसको तो सबसे ज़्यादा वक्त मेरे साथ बिताना चाहिए, तो इसको लेकर ये काफ़ी जेलस हो जाते हैं। ये इनकी साइकोलॉजी होती है, क्योंकि मैं अक्सर अपनी वीडियोस में ये बात बोलती हूँ कि parrot का जो माइंड होता है वो एक चार पाँच साल के बच्चे के जैसा ही होता है। तो जैसे छोटे बच्चे को ये होता है कि अगर उसकी माँ किसी और बच्चे को गोदी ले ले तो वो गुस्सा हो जाता है। तो सेम चीज़ जो होती है वो parrot के साथ भी होती है। अब बात यह है कि अगर ये आदत आपके parrot में आ गई है कि वो आपको काट रहा है तो आप इसको कैसे छुड़ाएंगे और किस तरह से आप उसको ऐसा बनाएं कि आप उसको हैंडल कर सकें। उसका विश्वास जीतने की ज़रूरत है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अंदर ये विश्वास आ जाए कि आप उसको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। इसके लिए आपको देनी होगी अपने parrot को ट्रेनिंग। और ये जो ट्रेनिंग सेशन है ये बहुत लंबा ना हो, ये मात्र पाँच मिनट का ट्रेनिंग होगा, जहाँ पर आप अपने parrot को ये सिखाएंगे कि काटना जो है वो गलत चीज़ है, वो काम उसे नहीं करना है। इस सेशन में क्या-क्या स्टेप्स आपको लेने हैं ये मैं आपको बता रही हूँ। नंबर वन पर तो आपको अपने parrot को, जब आपका parrot आप लेकर आए हैं तो केज के अंदर एकदम से हाथ आपको नहीं डालना है। आपको पहले उसका नाम लेना है, उसको आवाज़ लगानी है ताकि वो अलर्ट हो जाए कि आप अब उसके पास में आने वाले हैं। तो बिना बताए अचानक से उसके केज में कभी भी हाथ नहीं डालें। दूसरी बात, जब भी आप अपने parrot को लेकर आए हैं तो सबसे पहले आप उसके सामने लकड़ी रखें और लकड़ी हमेशा ट्रेनिंग सेशन में रहनी चाहिए, जिससे कि वो चीज़ों को जल्दी समझेगा। उसे मालूम है कि लकड़ी के आने का मतलब ये है कि अब उसको उसके ऊपर बैठना है। तो हमेशा अपने parrot को लकड़ी पर बिठाने की कोशिश करें शुरुआत में, जबकि वो आपके हाथ पर नहीं आता है। तो शुरुआत आप लकड़ी से करेंगे। जिस दौरान आपका parrot लकड़ी के ऊपर बैठा होगा उस दौरान आपको अपने हाथ से उसको कोई ऐसी चीज़ खिलानी है जिससे कि वो आपके हाथ को, उसकी जो चोंच है उससे आपके हाथ जो है वो टच हो, जिससे कि वो ये विश्वास उसके अंदर आए कि जो आपका हाथ है ये उसको नुकसान पहुंचाने वाला नहीं है। इसके अलावा आपको कभी भी अपने parrot को उंगली नहीं दिखानी है। जैसे कई बार हम टीज़ करने के लिए उसको उंगली दिखाते हैं, फिर पीछे ले जाते हैं, फिर आगे दिखाते हैं, फिर डर के पीछे ले जाते हैं। तो ये चीज़ बिल्कुल parrot के साथ नहीं करनी। ये चीज़ parrot को बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग लगती है। तो इस चीज़ को आप अपने parrot के साथ बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि अगर एक बार उसके अंदर ये आदत डेवलप हो गई तो वो हमेशा फिर आपको काटेगा। गलती से अगर ऐसा हो जाता है कि आपकी उंगली आपके parrot की चोंच में <laughs> रह गई और उसने आपको काट लिया, तो आपको बहुत ज़्यादा ज़ोर से चिल्लाना नहीं है, रिएक्ट नहीं करना है आपको। ये बहुत मुश्किल है, लेकिन हाँ ऐसा आपको करना पड़ेगा, क्योंकि उसको ये पता होना चाहिए, आपको ये बताना है उसको कि ये जो आपने किया है ये गलत बात है। तो आप उसको ऐसे बोलते रहते हैं बैड, बैड मैनर, गंदी बात, मतलब कुछ भी इस तरह का बोलेंगे, जिससे कि ये बार बार जब आप उस शब्द को बोलेंगे तो ये समझेंगे कि हाँ ये काम हमें नहीं करना। जैसे मैं SHIVA के आगे बोलती हूँ नो नो नो, तो SHIVA कुछ समझ जाता है कि ये काम उसे नहीं करना है। और उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि आपका parrot आपको काट रहा है, नहीं मान रहा है, तो आप एक पानी का शावर अपने साथ रखें, क्योंकि बड़े parrot में ये दिक्कत होती है कि बड़ा parrot जो है वो काफ़ी ज़ोर से काट लेता है। तो उस वक्त पर आप उनके शावर मार सकते हैं। अच्छा, ये गर्मियों में तो आप आराम से कर सकते हैं, सर्दियों में थोड़ा सा आपको बचना पड़ेगा कि शावर का इस्तेमाल एकदम जब ये हो जाए ना कि नहीं रह रहा है तो थोड़ा ल्यूकवार्म वाटर आप रखिएगा, थोड़ा सा कोसा सा पानी रखिएगा, तब वो उसके मुँह पर मारिए। इससे क्या होगा कि उसकी जो गुस्सा करने की वो तो एकदम शांत होता है। पानी पड़ते ही जो parrot होता है वो एकदम शांत हो जाते हैं। तो ये, लेकिन ये जो पानी मारने वाला जो स्टेप है ये एकदम एंड में जाकर है, जब आपका parrot बिल्कुल नहीं मान रहा हो तब आपको ये काम करना है। Baby Parrot लेकर आते हैं तो आप लाकर उसको छोड़ देते हैं, मतलब छोड़ने का मतलब है कि आप तब ट्राई नहीं कर रहे कि आप उसकी, उससे दोस्ती करना शुरू करें, नहीं, जैसे ही आप लाए हैं तभी से आपको इन चीज़ों के लिए लग जाना है और रोज़ाना करना है। ऐसा नहीं है एक भी दिन अगर आपने गैप किया तो parrot आपका दोबारा से जंगली जैसा हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। तो ज़रूरी यह है कि जो ट्रेनिंग आप दे रहे हैं वो रेगुलर दें, और वो ट्रेनिंग भले ही आप दिन में तीन चार बार दें, लेकिन पाँच मिनट से ज़्यादा की ट्रेनिंग आपको नहीं देने, क्योंकि अगर बहुत लंबा आप ये सोचें कि आज ही उनकी काटने की आदत को हम छुड़ा दें, parrot आपका और भी ज़्यादा इरिटेट हो जाएगा और उसको फिर वो आपकी ट्रेनिंग में भी आने की कोशिश नहीं करेगा, वो आपके पास बैठेगा भी नहीं। इन सारी चीज़ों को आपका ध्यान रखना है। तो एक बार मैं ब्रीफ कर देती हूँ कि वो क्या-क्या चीज़ें हैं। पहले नंबर पर आपको अपने parrot को के पास जब भी जाएंगे तो आवाज़ देकर जाएंगे, जैसे कि आप उनको केज में से निकालेंगे तो पहले आप उनको आवाज़ देंगे, उसके बाद आप लकड़ी उनके सामने रखेंगे, उसको लकड़ी पर बैठाएंगे। लकड़ी पर बैठाने के बाद आप उनको अपने हाथ से कुछ ट्रीट देंगे, वेरी गुड बोलेंगे, उनकी नोज़ पर आप उनको किस भी कर सकते हैं क्योंकि वो उस पर नहीं काटते हैं। इसके बाद अगर बाई चांस वो आपको काट रहे हैं या काटने के लिए आ रहे हैं आपकी तरफ, तो आप नो, गंदी बात, बैड मैनर, इस तरह का कुछ भी कह के उसको आप इंडिकेट करेंगे कि ये चीज़ गलत है। और बहुत ज़्यादा गुस्सा करने पर आप उनके मुंह पर शावर मारेंगे। तो ये कुछ बातें हैं जिनको आप ध्यान रखें और अपने parrot की काटने की आदत को छुड़वा सकते हैं। तो आज का वीडियो करती हूँ यहीं पर ख़त्म। उम्मीद है आज का वीडियो आपके काम का होगा। अगली वीडियो में कुछ और नई इन्फॉर्मेशन के साथ दोबारा मिलूंगी और उम्मीद और आपसे ही चाहूँगी कि आप खूब सारे comment करें SHIVA के लिए, जिससे मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अपने पेट्स का नाम ज़रूर comment में लिखा कीजिए अगर आपके पास है, या आप अगर आप लाने वाले हैं, क्या नाम आप सोच रहे हैं, तो वो ज़रूर आप लिखिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो वीडियो को करती हूँ यहीं पर ख़त्म। अगली वीडियो में दोबारा से मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे और SHIVA को कर दीजिए बाय बाय।